हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हम crassula ovata plant की किस तरह से रिपोर्टिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये crassula ओवाटा है और ये इसे money plant भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसा लोगों का मानना है कि ये जो प्लांट होता है वो मनी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, मतलब कि अपनी तरफ खींचता है। इसलिए नर्सरी में जो इसका प्राइस है आजकल ये भी बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो मैं इसको वन सेवेंटी रुपीज़ में लाई हूँ और ये देखिए बहुत ही हेल्दी प्लांट है और ये बहुत अच्छा टाइम है, इस समय आप सकुलेंट्स को बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये मैंने पॉट जो मैंने टेराकोटा का आपके साथ एक वीडियो शेयर किया किया था जहां पर टेराकोटा के पॉट्स और डेकोरेटिव सामान मिल रहे थे, तो वहां से मैंने ये पॉट को खरीदा था और इसका जो साइज है वो बहुत ही अच्छा है। तो चलिए अब हम crassula प्लांट को रिपॉट करेंगे और रिपॉट करने के लिए सबसे पहले हम soil बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी हम किसी भी सकुलेंट के लिए soil बनाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है कि आप हमेशा बिल्कुल लाइट soil बनाइए। सकुलेंट जो होते हैं उन्हें उन्हें लाइट soil पसंद है और लाइट soil के साथ ही साथ बिल्कुल वेल ड्रेन soil चाहिए, जिसके लिए मैंने इसमें 50% के लगभग सैंड लिया है। ये मैंने कंस्ट्रक्शन वाला सैंड लिया, आप चाहें तो कोई भी सैंड ले सकते हैं। उसमें हम मिक्स करेंगे कंपोस्ट। फ्रेंड्स, आपके पास जो भी कंपोस्ट हो और वो आप मिक्स कर सकते हैं। तो मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट मिक्स कर रही हूँ। कम से कम टेन परसेंट तो आपको वर्मी कंपोस्ट इसमें मिक्स करना है। तो चलिए इसमें हम पहले वर्मी कंपोस्ट मिक्स कर लेते हैं और कंपोस्ट में आपके पास जो जो है आप वो मिक्स कर लीजिए। मैंने इसमें एक चम्मच के लगभग बोन मिल डाला है। बोन मिल फास्फोरस उसमें बहुत अच्छा होता है, तो इसमें मैंने बोन मिल भी यूज किया है। और फ्रेंड्स, इसकी जो soil है उसको लाइट बनाने के लिए मैंने इसमें 40% के लगभग मैंने इसमें कोकोपिट यूज किया है। आप चाहें तो कोकोपिट या फिर परलाइट भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास इस टाइम परलाइट नहीं है तो मैं उसकी जगह कोकोपिट यूज कर रही हूँ। कोकोपिट भी आप यूज कर सकते हैं, जैसे कि इसकी जो soil है वो थोड़ी सी लाइट वेट रहेगी, या फिर आप परलाइट भी यूज कर सकते हैं। परलाइट छोटे छोटे दाने के साइज के होते हैं और उससे भी जो लाइट वेट ही रहता है soil. और फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा फंगसाइड यूज कर लेंगे। आप जो भी फंगसाइड यूज करते हैं वो इसमें मिक्स कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये जो soil बनी है ये हमारे सकुलेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी soil है और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रुकेगा। तो फ्रेंड्स, इन सभी को मिक्स कर लेंगे और मैंने crassula ओवाटा के लिए इस soil को बनाया है और ये बहुत ही अच्छी soil है। जितने भी आप सकुलेंट्स लगाते हैं आप इस soil में लगाइए, आपका जो प्लांट है वो बहुत ही हेल्दी ग्रो करेगा। तो चलिए पहले हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो soil है ये बनकर तैयार हो गई है। अब हम इस अपने प्लांट की रिपॉटिंग करेंगे। तो रिपॉटिंग करने के लिए जो मैंने पॉट लिया था इसको हम ले लेंगे। फिर इसमें आप सबसे पहले तो ये देखिए कि आपके पॉट में ड्रेनेज होल है कि नहीं है। ड्रेनेज होल होना हमारे प्लांट्स में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसमें ड्रेनेज होल बना है तो इस पर हम कोई भी ठिकरी रख देंगे या फिर इस तरह से जो दिवाली के दिए होते हैं मैं इसका यूज़ करती हूँ, तो इसके जो होल्स हैं उस पर मैं इस तरह से रख दूंगी। रखने के बाद फिर हम इसमें soil को अच्छे से फिल कर देंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम पूरे soil को फिल नहीं करेंगे, अभी सिर्फ हम हाफ पॉट को भरेंगे। जब हाफ पॉट भरने के बाद फिर हम अपना प्लांट रखेंगे, उसके बाद हम पूरी soil भरेंगे। तो सबसे पहले हम crassula ovata का जो प्लांट है इसको इस पॉली बैग से रिमूव करेंगे। तो खरीदते टाइम इसकी दो तीन लीव्स जो है वो निकल गई थी, तो इसे ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है, इसको इसी पॉट में मैं रख दूंगी सिर्फ, और फिर से हमारा जो प्लांट है वो तैयार हो जाएगा। तो ये जो लीव से भी इसकी प्रोपिगेशन ईजिली हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये देखिए नर्सरी वाले ने इसे कितनी अच्छी soil में लगाया था। ये देखिए बस जैसे ही मैंने इसको इसकी पॉली बैग को निकाला है, ये देखिए हमारा जो प्लांट की soil है वो बिल्कुल आराम से निकल गई। तो बहुत ही अच्छी soil है। तो सबसे पहले हम रूट्स के पास से थोड़ी थोड़ी सॉइल्स को हटा लेंगे, जिससे कि हमारा जो प्लांट है वो अच्छे से ग्रो हो सके। तो फ्रेंड्स इस तरह से इसको हटाने के बाद अब हम अपने प्लांट को लगा देंगे। तो चलिए अब हम अपने प्लांट को इस पॉट में लगा देते हैं। तो जो soil नर्सरी वाले ने इसमें लगाई थी वो मैं उस soil को भी इसमें रख दूंगी और इसमें थोड़ा सा इसको मिक्स कर दूंगी। मिक्स करने के बाद हम अपने इस तरह से अपने प्लांट को रखेंगे। प्लांट को रखने के बाद चारों तरफ से हम इसमें soil को फिल कर देंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने जब प्लांट को रख के देखा तो बहुत ही ज़्यादा स्पेस लग रहा था इस जो पॉट है उसमें, क्योंकि जो पॉट का जो जो गहराई है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो मैं इसको फिर से एक बार रख के देखती हूँ। तो अगर जब हमारा जो प्लांट रखने के बाद कम से कम एक से दो इंच बस हमें ऊपर से खाली रखना है अपने पॉट को। तो फ्रेंड्स इस तरह से अब देखिए अब जो मेरा जो प्लांट है वो अच्छे से रख गया है। रखने के बाद अब मैं इसको चारों तरफ से इसमें soil को फिल कर देती हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं अपने प्लांट को लगा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब जो हमारा प्लांट है वो इस तरह से पॉट में लग गया और देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब हम इसे पूरा पॉट भर के एक बार पानी दे देंगे। तो crassula ovata जो है ये सकुलेंट है, तो इसे बहुत ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है, लेकिन अभी मैंने इसकी रिपॉटिंग की है इसलिए मैं इसे अच्छे से पानी दे दूंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से पानी देने के बाद मैं इसकी जो लीव्स है उस पर भी थोड़ा सा पानी दे रही हूँ, जिससे थोड़ा सा ये क्लीन हो जाए। तो इस तरह से पानी देने के बाद हमारा जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से रिपॉट हो गया है। अब हम इसे, आप चाहें तो अगर आपकी तरफ बहुत ज़्यादा धूप नहीं निकल रही है तो अभी आप इसे फुल सनलाइट में रखिए, लेकिन अगर धूप जो है वो बहुत तेज़ निकले तो तब आप इसे थोड़ा सा सेमी शेड में रखिए, तब आपका जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा। तो फ्रेंड्स मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आपको मेरा crassula ovata plant की रिपोर्टिंग कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अब हम मिलेंगे एक नए gardening टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हैप्पी gardening.